आज के हाला को देखते लिए बड़ा ही मोजु विसे लिया गया है सावालों के संस्क्राइब और वही जो चीज़ ट्राई जाती है वह इससे उठाई जाती है कि उस पर कई द्रीद जो है अंदिकार थाया हुए है बार बार सत्य बोलने की बात उठाते हैं इसका मिसले जूट का बोलबाला है तो सवालों की संस्क्राइब पर जो बात रखी है मैं सूस्ता हूं की इसलिए रखा गया है जन सुरुकार में फोरा की जो बाहरतियों की खास्तों से संस्क्राइब रही है वाद संवाद की उसमें थोड़ा साथ ग्रेहन सा लगते हैं इसमें मैं दो किताबें आपको सजेश्च्ट होगा अगर आप पढ़ना चाहें भारतियों संस्क्राइब की बार्दा जिसमें वाद संवाद कुप प्राजीन काहल से इतना संवर्च्छा भिया है वह बाते कहीं गई है तो अम्रते से नहीं के आर्गोमेंटेटिव इंडियन से और दूसरा अभी वह जड़ा समयनेवा रवीश कुमार की आई है बोलना ही रंकर सुच्छ्ट कर दो देखिए आज मनुस से जिस अवस्ता से निकला है और जिस अवस्ता तक पहुंचा है वो जिद्क्यासा है उनके मन में उठी प्रस्म थे और उनकी खोज में लगा रहा और परिदाम्ते है वो समुध्यों को भी लागने लगा उन्ची उन्ची चोट्यों को लाग कर दूसरे देशनों भी जाने लगा और हर तरह के अपने जीवत को सम्रत बनाने के प्रियास करता रहा है और वो उसके पीछी तो कारण है वो मनुस्य के अंदर जो चिक्षिए विध्यासा है प्रस्त है उनको भी अब बात करते हैं कि सवालों की संस्क्रति भारत में तो मनुजी की बात का समर्थन करते में पर कहता हुए कि हमारे यहां वाद समवाद को बहुत तरजी दिए दिए दिख वेद में भी इस्वर के अख्तित्व पर भी प्रस्त पैया उस जमाने में भी उखनिया किस रूप में हैं कहां हैं कैसा हैं क्या करता हैं है या नहीं है तो ऐसा नहीं है कि प्रस्त करने वादे को दबोच लिया गया या उसको सजया देनी गई प्रस्त रखे गए शास्त्रार्थ होए और पिन शास्त्रार्थों में वाद समवाद में केवल कुरूसों की भागेदारी नहीं नहीं कि महिलाओं की भी जैसे गार्गी और मेत्रेग का नाम आता है कि उन्होंने में में के सास्त्रार्थ किये हैं और एक ही वर्व से नहीं सभी वर्वों से आप देखिए कि मत्यकाल में जो भक्तिकाल आया उसमें जो भक्तों ने प्रस्त उठाए हैं वो दलित्वर्ग से भी हैं कभीर दुलाए थे रेदास दलिते नाम देव ओपी सी ते तो ऐसा नहीं है कि भारत में कि अध्यक प्रस्तों को या वाप फ्रमाद को प्रसरे दी दिया दिया न तो यह कहता हूं कि आज़ की तोड़ना में अध्यकाल को अध्यकाल को मत्यकाल के बाद यहां बहुतिक कि उनल जागलर काल जो आए रादरा रहूं मोहन राए ताल्वा राध्वत राए उसके इन सावों ने ही प्रस्ट ही किये अपने सासन करने वाली सक्तियों से और उन प्रस्ट किसके लिए किये व्यक्ति गतलाब के लिए आप और हम मानव समाज के लिए या मालवता जीवित रह सके उसके लिए तो देगे कि उसी परिंप्रा को से द्रिग वैंब मोर्य कार को मद्दय कार को मुणनर जागरन काद ले जिएtez राष्री आंदुर्द कया रेजिएmor तक स्वतन प्रता आंदुर्दन के बाद हमारे राष्ट निर्माताओं ने जो अवधारना दी लोगतंत्र की वो इतनी विसुद्ध थी जिसमें सभी लोगों के मतों का स्वागत करने की बात कहीं गई कि और शबी लोटें मतों को लेकर समाजवादी हों संभूध रहे हों चाहिए सभी की राय से एक बड़ा उदार लोकतंत्र के लिए एक संभिधान बनाया जिसमें हमें पूर्ण अभिविक्दी की आजाजी थी और हम गवाएं इस पाप के कि हमने एक लिब्रल डेमोक्रेसी का काल देखा आज की परिस्ति में वह संभव नहीं है नेरु को ताल की बात बताता हूं मैं आपको एक पार मैं देखा नेरु जी बहुत बहुत होती थी और उसकी पारिटी के जो सांच सते वह भी उनको बहुत गया थे अब इत्याकी बहुत बड़ा नाम फिरोज गांधी तो उनके तामाद तेर कॉंडेसी थे लोईया तो क्या हुआ कि दीरे दीरे के जोईया और यह पीडी दीरे कम होती गए बोलना कम होता गया तो मैं अबना सोचा कि मजा गया तो उसमें किया एक छद्म नाम चानक्य के न अब नेटर्डूरियल चपवा रहा है एक बात कि क्या नेरू ताना सा होता जाता है अब अब चप गया है कि बाइच जो है देखिए नेरू का वियोद्वोई नहीं करते हैं और नेरू नहीं चपवा है अब नेरू के नजदीक थे थे थोड़ी खीगी लगी यह बात तो आधमें स्जाइनिक पुछले, इएके साथ अभ़ार की ध्यज़ें कें एक्षायज रके इसरे और नहीं कर्था है कि क्या नहीं ताना शाह होता जारा है, और जाना रूळी मुस्चुरए अश्चुरा है, और कहा कि मैं उंपा, तो सही है, जाना ह girls आख यह उदेखिए समाज का निर्मान होता है समाज के लिए काम होते हैं फाइनेस मिनिस्ट्र थे टी कृष्णा मचाया बजब बनाग्मे में इसे कोई एक सुचना लीव होते है फिरोज गांधी में वो गुद्धा होता है संसर उनके दामाद थे कॉंग्रेसी थे वेस वी प्रमानिकवा टी कृष्णा माचारी ने स्तिपति तो और हुदामी में नेृुं एक बहुत बड़े कार्परमिस्ट होते यह संका किसी बात से नाराज हो के नेरु की किसी बात से नाराज होगे इसे निती से नाराज होगे नेरु पार गदे मेरुट में काटू मना देख पर आप एक नेरु पूर्ण करते हैं संकर होगे कि संकर जी आप शाम की चाय आप गदे के साथ पीना पसंद करेंगे और आप देखिए कि उस आटों की ना चर्चा संकरने की नेरु ने की तो कहने का सब्सक्राइब यह है कि हमने वह काल देखा है जिसमें बोलने वालों को इतना सम्मान दिया जाता था इतना आदर दिया जाता था मान की जातीजी कि सवाल कीजिए सवाल कीजिए देखे सवाल नहीं करेंगे तो जो लोकतंत्र ने अपनाया है और मेरा मानना है कि सासन पद्धती में स्वास्थ लोकतंत्र से अच्छी सासन पद्धती नहीं हो सकते भलेई विकास भी में करते से अकर लोकतंत्र जे गए लोकतंत्र को पचेन अगय है कि ने लोकतंत्र का सीधा नाधा है सभास्माश वाद्ध नहीं थिए दो कन अभी की लिदी यह आद है किसी पक्रकार में एक याबट्चे में यह कि विट्टी को नमक के साथ मुट्टी खती विद्धर ही उस पत्रकार को यह लोग करो जब कि वो सच्छेंग एक और अभी बहुत चलब दुनारी बात नहीं है एंटी थे कुछ पत्रकारों ने शासन के खिलाब लिखा पुलिस वालों ने पुलिस इस्टेशन के गुला कर सारे अग्ट बस पत्रकारों केवल कच्छे में हैं रेटेशं के लिए पोलिस वाइर्न वाईरल हो एफ्टी है पुलिस की पुलिस माम के पुल्या कोई कारी वह किसने किला कोई जिसने यह वाईरल हो इसको गिरत्का सिरुखिए तो देए होई बात आती है लग भाप की बह मेरा नमबर नहीं है तो अगर नहीं बोलेगे तो नमबर सब्राइब तो मेरा कहना यह है कि लोगतंत्र को अगर रखना है तो बोलना जरूपी है यहाँ पर कि जो है एक कविता दो चार लाइने हैं कि उन्हीं जाना तर तो आजकल उल्जा दिया मंदिर मस्जिदों में इसके लाव पात करो कि आप बेरोजगारी की हर्थ विवस्ता की महगाई की तो या तो आप बेजद्रोहियों या पाकिस्तान परस्तों तो या पिर और में जाता हूं तो इंडियों दिया है तो बहुत अच्छी कर्या लिखिया है मंदिर मस्जिद पर ही है अलाकि सब्जेट्स पर लेना देना नहीं है पर इस तरह लेना देना चलिए है कि अगर बोलेंगे नहीं तो यह हाँ मंदिर से पहले मस्जिद थी मस्जिद से पहले मंदिर था उस मंदिर से पहले क्या था एक खेत था सायत है दान का होगा या बेनों का सबकी भूख से रिस्ता था भूख का कोई मजब नहीं है वो खेत कब का जब्त हुआ उस खेत के लिए कों लड़ेगा खेत से भी पहले क्या था अल्ला राम के नाम से पहले काबा काशी दाम से पहले राम राम सलाम से पहले सायत हना एक जंगल था जंगल में सब मंगल था आदम अभी आदमी नहीं था उसे आग लगानी नहीं आती थी आग का कोई मजब नहीं है वो जंगल चल कर राख हुआ उस जंगल के लिए कों लड़ेगा उस जंगल के लिए कों लड़ेगा जंगल से भी पहले क्या था सांप सांप करता कहकशा था हर सुन सिर्फ धुमा धुमा सा था तू कहां था मैं कहां था ना कोई हिंदू ना मुसल्मा था ना किसी का नामो निशा था ना किसी कोई मजब नहीं था वो कहकशा था देरो अरम हुआ कहकशा के लिए कों लड़ेगा कहकशा के लिए कों लड़ेगा देखिए इससे तो अच्छा था है कि अभी आपने गाए कि मैं सामन्दी थे अब बोलते में ते ऐसा नहीं है कि मोगल सम्राड मोगल खाल के देखिए अब बर सभी धर्मों और धर्माउदें बोलाकर धर्म की चर्चा करता था कि लापत का ऐसा भी है बहुत भैस मुदाई से हुआ करते थे तभी ये वो जो है उदार का लोगकंत्र जो भी है एक उन्नत जीवन कि एक स्वतन करता जो मनुशे का नेसर जीता है वह उसको जीता है तो अगर वोई जीना है तो प्रस्न करना से इतना है प्रस्न करना है चाहिए ना कि देखिए बन्यों